हेलो एवरीवन, आज के इस अपडेट से कहीं न कहीं छात्रों का फायदा होने वाला है। कई बार ऐसा होता है कि हमें कोई परेशानी होती है जिसके सॉल्यूशन के लिए हम अपने टीचर्स के पास, अपने एच ओ डी के पास या फिर प्रिंसिपल सर के पास भी जाते हैं, अपनी परेशानी को बताते हैं, पर हमें उसका कोई सटीक रिजल्ट नहीं मिलता है। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ कि हर बार छात्रों के साथ ऐसा होता है, लेकिन कई बार ऐसा देखा गया है। कई बार शिक्षकों के द्वारा बातों को अनसुनी या बच्चों को डांट कर डरा कर शांत कर दिया जाता है। I think आप में से कई छात्रों के साथ कभी न कभी ऐसा जरूर हुआ होगा। अभी हाल ही में हमने कुछ कॉलेजों में मेस का हाल देखा है और शिकायत करने पे उन छात्रों की कितनी मदद हुई या उनके साथ क्या हुआ हम सभी को अच्छे से पता है। तो ऐसा और ना हो किसी छात्र के साथ, इसके लिए Sbte ने एक नया अपडेट जारी किया है जिसके बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग फुल डिटेल से बात करने वाले हैं और इससे कहीं ना कहीं छात्रों का अच्छा खासा फायदा होने वाला है। तो क्या है पूरा अपडेट जानने के लिए वीडियो पे लास्ट तक बने रहें। चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। यहाँ पे आपको Sbte Bihar के रिगार्डिंग हर एक छोटी बड़ी और सटीक जानकारी मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हाल ही में जारी हुआ है Sbte का एक नया अपडेट, जैसा कि डेट आप यहाँ पे देख सकते हैं चौदह छह दो हजार चौबीस और लेटर संख्या देख सकते हैं इक्कीस सौ सत्ताईस। तो इसी लेटर के बारे में हम लोग आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं और कैसे ये लेटर से छात्रों का फायदा होने वाला है इसके बारे में भी डिटेल से बात करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, कार्यालय आदेश अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद यानी ए आई सी टी ई नई दिल्ली के redressal of grievance of student से संबंधित रेगुलेशन, यहाँ पे फाइल नंबर दिया गया है, यानी कौन सा रेगुलेशन है वो दिया गया है। और ये जो अपडेट है, ये जो नियम है, ये अभी नहीं बहुत पहले का नियम है, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं दो हज़ार उन्नीस, जो कि बाईस सात दो हज़ार उन्नीस के अनुपालन में राज्य प्राविधिक शिक्षा परिषद बिहार पटना में कार्यरत निम्नलिखित पदाधिकारियों को उनके नाम के सामने अंकित संस्थानों के लिए ombudsperson, यहाँ पे आप इसे प्रोनाउंसिएशन ombudsperson या ombudsperson बोल सकते हो, नियुक्त किया जाता है। अब ये क्या होता है इसके बारे में हम लोग आगे अच्छे से बात करेंगे। सभी ombudsperson शिकायत निवारण हेतु स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर यानी sop, अब sop क्या होता है इसके बारे में भी हम लोग डिटेल से बात करेंगे। S O P number five zero one revision zero एवं अभात्सिप के सुसंगत प्रावधानों के अंतर्गत ससमय कार्यान्वयन करना सुनिश्चित करेंगे। यानी कि जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं redressal of grievance of students, यानी कि स्टूडेंट्स के द्वारा जो शिकायत किया जाएगा उन शिकायतों के निवारण के लिए यहाँ पे कुछ अपडेट आई है जिसके बारे में हम लोग आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अब स्टूडेंट की शिकायत के सॉल्यूशन के लिए यानी वो शिकायत के निवारण के लिए यहाँ पे कुछ ombudsperson को नियुक्त किया गया है, यानी कि कुछ ऐसे पर्सन को नियुक्त किया गया है जो कि कॉलेज वाइज इन शिकायतों को देखेंगे।
अब ये ombudsperson होते क्या हैं? ombudsperson जिसे आप लोकपाल कह सकते हो, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे ombudsperson कौन होते हैं। तो ombudsperson को नियुक्त तब किया जाता है जब किसी संस्थान से कोई शिकायत आती है, तो उन शिकायत के निवारण के लिए, उन कंप्लेन को इन्वेस्टिगेट करने के लिए, उनके सॉल्यूशन के लिए इन्हें नियुक्त किया जाता है। अब sop क्या होता है? Standard operating procedure. इस प्रोसीजर में किसी भी काम को करने के लिए जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो स्टेप बाय स्टेप दिया होता है, इसलिए इन शिकायतों का निवारण जो है sop के जरिए होगा। अब आगे हम लोग देखेंगे किस कॉलेज के लिए किसे ombudsperson बनाया गया है, यानी किन से आप शिकायत कर सकते हैं और कौन से कॉलेज के बच्चे किन से शिकायत करेंगे, वो सारी चीज हम लोग आगे देखने वाले हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट में सीरियल नंबर है, फिर इंस्टीट्यूट का कोड दिया गया है, कॉलेज कोड, फिर आपके कॉलेज का नाम दिया गया है, यानी कि यहाँ पे कुछ कॉलेज के लिए एक यहाँ पे ombudsperson बनाया गया है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ कॉलेज है जिनके की ombudsperson का नाम दिया गया है, साथ ही साथ वो किस पद पे हैं Sbte में वो दिया गया है, और साथ ही साथ उनका मोबाइल नंबर भी दिया गया है। अब यहाँ पे शिकायत करने का मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी शिकायत कर सकते हो, ठीक है। शिकायत की भी यहाँ कुछ लिमिटेशन है कि आप इसी चीज़ के रिगार्डिंग शिकायत कर सकते हैं या फिर कुछ ऐसे चीज़ें हैं जिनकी रिगार्डिंग आप शिकायत नहीं कर सकते हैं, तो हम लोग किसी और वीडियो में कवर करेंगे, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। आज की इस वीडियो में सिर्फ हम लोग इस नोटिस के बारे में बात करेंगे। मैंने आपको बताया कि ombudsperson क्या होते हैं, sop क्या होता है और इससे कैसे छात्रों को फायदा होगा। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे कि आप लोग कौन कौन सी शिकायत कर सकते हैं, कौन कौन सी शिकायत नहीं कर सकते हैं, सारी चीज़ों के बारे में डिटेल से बात करेंगे। पहले इस नोटिस को हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे I hope अभी तक ये नोटिस आपके पास पहुंच गया होगा, अगर नहीं भी पहुंचा है तो आपको ये टेलीग्राम में मिल जाएगा, ठीक है। जो भी छात्र टेलीग्राम में ज्वाइन नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन हो सकते हैं। और कुछ भी डाउट है तो आप हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे हम सारे कॉलेजों का नाम वाइज नहीं देखने वाले हैं, क्योंकि आपको पता है बिहार में बहुत सारे कॉलेज है, गवर्नमेंट प्लस प्राइवेट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ कॉलेज है, यहाँ पे ombudsperson का नाम दिया गया है जिसके बारे में हम लोग ऑलरेडी बात कर लिए हैं। तो यहाँ पे सारे कॉलेज जो भी एफिलिएटेड हैं, सारे कॉलेज का यहाँ पे नाम दिया गया है, चाहे वो गवर्नमेंट हो प्राइवेट हो, सारे का नाम दिया गया है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कितने ombudsperson बनाए गए हैं। तो एक, दो, यहाँ पे तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, यानी कि टोटल यहाँ पे नाइन बनाए गए हैं ombudsperson, जो कि आपके शिकायत के लिए बनाए गए हैं। सो इतनी सी जानकारी थी। I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। और इस नोटिस से जुड़ी कुछ भी डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। तो चलिए मिलते हैं ऐसे एक नए वीडियो में। Thanks for watching.